कि दोस्तों सभी को जय साय रहा हूं कि सुबह के करीब साड़े आड़ बज रहे हैं और मैं निकार रहा हूं स्रीडी से उज्जैन के लिए और पोटल का चार्ज मैंने मिंसन करी दिया हूं मुझे दो दिन का किराया 800 रुप लगा और पहले तो मैं वसे भी मंदीर के सामने से ही जाना है कुपर गाओं मनमाड दूले यह सब पड़ेगा गूना पड़ेगा इंदोर पड़ेगा इंदोर के बाद युज्जैन मंदीर के पास दो मिनट रुक करके प्रडाम करके आगे निकलूंगा कि यह आगे माया साइ मंदीर और चुकि यहां भी मैं जैसे ही रुका तो काफी लोगों ने घेर लिये देखी सकते हैं और सब को रिस्पांस देना भी जरूरी होता है इसलिए दो मिनट के जगा भले दस मिनट लग जाए और यह मैं श्रीडी से मनमार के करीब पहुंच गया सामने जो पाड़ी देख रहे हैं मनमार के नजदीक में ही है साम तक मैं उज्जेन पहुंच जाओंगा इसा मेरा उम्मीद है कुल यहां से 470 किलोमेटर है श्रीडी से उज्जेन और अभी तो सिंगल ही रोड है समझो और लेंड मिलेग आगे आगे सोलो राइड है अपना तो अके लिए और यह मैं आग्या मनमार सीटी में यह लेप्ट में अपना रिल्वे स्टेशन मनमार का इस ब्रीज के उपर से निकाल रहों में कापी अच्छा लगा श्रीडी में मुझे दो दिन रुका दोनो दिन दर्शन किया साई वावके दर्वार गया बंडारे में प्रसाद ग्रहण किया हराम दयाक रहा कोई तकलिप नहीं हुआ किसी प्रगार का कोई परसारी नहीं और गाड़ी भी बहुत स्मूध चल रही है कही कोई दिक्कत नहीं हुआ अब आगे दूले पड़ेगा मनमाड क्रास करूंगा तो कि अधूले से आगे फिर गुणा गुणा से आगे फिर इंदोर अगर अगर उज्जयन में देखते हैं क्योंकि मैं उज्जयन 15 साल पहले गया था अभी काफी बदलाव आ गया होगा ऐसा तो अन्दाजा है मेरा उम्मीद है कि वहां भी थोड़ा सा तकलिफ होगा होगा मेरे को कि रूम अगर लेना है कि यह मैं इंदोर सिटी पहुझ गया साम के अब यहां से लगभग 60-70 किलो मेटर होगा उज्जयन तो मैं उज्जयन के पहले ही कही नाइट इस्टेकर हुआ है सिकंड नाइट जहां इस्टेक लिए उज्जयन से 30 किलो मेटर पहले इंदारों उज्जयन के बीच में है कि यह सब समान है अब मैं उज्जयन यहां से 30 किलो मेटर है आधा प्रण गंटे पहुंचता हूं हुटन में रूम लेता हूं नहां के बढ़िया दर्शन के लिए जाओंगा और कल सुबर फिर जहांसी के लिए निकलूँगा तो फैनली मैं उज्जयन पहुंच गया और यह महाकाल मंदीर के काफी नज़्दी है साइड में जो रूर दिख रहा है वो पार्किंग के लिए ट्रस्ट वाला पार्किंग और यह होटल सफायर में मैंने रूम लिया हूं 800 रुपे पारड़े में ग्राउंड फ्लोर में ही माका